हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel ease my investment में। फ्रेंड्स, अगर आपके पास ITC का शेयर है, आप लेने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को एंड तक ध्यान से ज़रूर देख लीजिए। ITC के ऊपर आपको बहुत सारी रिसर्च और वीडियोस मिल जाएंगी जहां पर ITC के फंडामेंटल्स को डिस्कस किया गया है कि शेयर्स बहुत अट्रैक्टिव है, कई बड़ी ब्रांड्स को ऑन करता है और यहाँ पर एक बड़ा मूव लॉन्ग टर्म में देखने को मिल सकता है। हालांकि शेयर में कोई भी मूव पिछले कुछ टाइम में देखने को नहीं मिला है। इस वीडियो में हमने इस बारे में कोई बात नहीं करी है कि इसके वैल्यूएशन सस्ते हैं महंगे हैं। हमने सिर्फ इस रीजंस पे बात करी है कि क्या वो कारण है कि निफ्टी जो है इतना बढ़ चुकी है, सारे शेयर्स चल चुके हैं और ITC का शेयर क्यों नहीं चलता, इसके ना चलने के पीछे क्या रीज़न है और फ्यूचर ITC के शेयर का क्या हो सकता है। आज के वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो ध्यान से इस वीडियो को एंड तक आप सुनिए। फ्रेंड्स, पिछले एक साल में स्टॉक मार्केट पिछहत्तर सौ से सत्रह हज़ार आ गई है। ITC के शेयर में शायद ही कोई बड़ा मूव हमें देखने को मिला हो। आपको सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर बहुत सारे मीम्स और जोक्स ITC के शेयर को लेकर मिल जाएंगे। इसके अलावा बहुत रिकमेंडेशंस बड़े-बड़े एनालिस्ट ने शेयर्स को रिकमेंड किया है। एक डेटा मैं आपके साथ आज शेयर कर रहा हूं कि दिसंबर 2020 में जो ITC के total number of share holders थे उनमें लगभग 30% से ज़्यादा की जंप आया है। यानी कि number of retail share holder जिनके पास ITC है वो लगभग 30-40% बढ़ गए हैं, डबल के आसपास हो गए हैं पिछले एक साल का डेटा देखो तो। यानी कि रिटेल रिटेल इन्वेस्टर ने इस शेयर को भर भर के अपने पोर्टफोलियो में रखा है इस एंटिसिपेशन में कि वैल्यूएशंस बहुत सस्ते हैं और ये शेयर चला नहीं है तो एक बड़ा मूव यहाँ देखने को मिल सकता है, क्योंकि जब मार्केट बहुत बढ़ जाती है तो इन्वेस्टर्स का रुझान उन शेयर्स की तरफ ऑब्वियसली जाता है जहां पर बड़ा मूव देखने को नहीं मिला है और क्वालिटी शेयर की अच्छी और वैल्यूएशन अच्छे हैं। फ्रेंड्स, बहुत छोटा सा मैं एक फंडामेंटल एट्रीब्यूट आपके सामने कंपैरिजन दे रहा हूं जिसके बेस पे सब लोग ये कहते हैं कि ITC का शेयर एक बड़ा मूव दे सकता है। ITC की जो एनुअल सेल है 2021 की वो 50,000 करोड़ के आसपास है, जिस पर 14,000 करोड़ के आसपास कंपनी का नेट प्रॉफिट है और ग्यारह रुपये के आसपास का ईपीएस जो है कंपनी ने 2021 में क्लॉक किया है। दूसरी सबसे बड़ी एफएमसीजी कंपनी एचयूएल की सेल देखें तो यहाँ पर ITC से थोड़ी सी कम है, सैंतालीस हज़ार करोड़, जिसके सामने बयासी सौ करोड़ का प्रॉफिट है और पैंतीस रुपये का ईपीएस जो है एचयूएल ने क्लॉक किया था। एचयूएल का शेयर सत्तर के पीई पे चलता है, ITC का शेयर हार्डली बीस के पीई के आसपास ट्रेड कर रहा है।
प्रॉफिटेबिलिटी और सेल दोनों ITC के ज़्यादा है। उसके बाद भी एचयूएल को मार्केट साढ़े छः लाख करोड़ की मार्केट कैपिटल है और की वैल्यूएशन दे रहा है और ITC की मार्केट कैपिटल सिर्फ 2.6 लाख करोड़ है। यहाँ पर फ्रेंड्स इसी एट्रीब्यूट्स और फंडामेंटल बेसिस पे सब ये कहते हैं कि ITC एफएमसीजी स्पेस का सबसे सस्ता शेयर है और ये यहाँ से डबल भी हो जाए तो भी उसके वैल्यूएशन इसकी जो पीयर्स हैं वो चाहे इमामी हो गया, डाबर हो गया, जो बड़ी एफएमसीजी कंपनी एचयूएल हो गया, उनसे सस्ते ही रहेंगे। पर ये सिर्फ एक साइड है। अंडर वैल्यूएशन ITC के होने के कुछ और भी कारण हैं जिसके बारे में हमने डिटेल में रिसर्च करी और वो जो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। ITC जो है इंडिया की सबसे बड़ी सिगरेट मैन्युफैक्चर कंपनी है और ITC एक कॉन्ग्लोमेरेट है जिसमें पांच बिजनेस मर्ज हैं, जिसमें सिगरेट का बिजनेस हो गया वो भी एक एफएमसीजी है, इसको सिगरेट ही बोलेंगे हम। दूसरा अदर एफएमसीजी बिजनेस हो गया जिसमें इनका टोटल एफएमसीजी प्रोडक्ट है, 25-30 बड़ी ब्रांड ये ऑन करते हैं जिसमें आशीर्वाद, फियामा जैसी बड़ी ब्रांड्स हैं। और होटल्स का बिजनेस है इनका, पेपर पैकेजिंग का, पेपर बोर्ड्स का और एग्री बिजनेस है। ITC का जो सिगरेट बिजनेस है वो 45% रेवेन्यू को कंट्रीब्यूट करता है। पर सबसे बड़ी बात ये है कि ये जो प्रॉफिट है इनका उसका पचासी चौरासी परसेंट के आसपास कंट्रीब्यूट करता है। यानी कि जो मेजरली प्रॉफिट है ITC कॉन्ग्लोमेरेट का वो इनके सिगरेट बिजनेस से आ रहा है। एक नज़र में अगर ITC के हम कंसोलिडेटेड फिगर देखते हैं तो इनका जो मार्जिन है वो एचयूएल, डाबर जैसी बड़ी कंपनी से कहीं ज़्यादा है। उसके बाद भी शेयर बहुत सस्ता ट्रेड कर रहा है, पर उसके डीप में जाके देखें तो वो पूरा का पूरा जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो सिगरेट बिजनेस से आ रही है। उसके अलावा सेकंड सबसे बड़ा बिजनेस है एफएमसीजी, जिसके बेस पे ये बात बार-बार कही जा रही है, समझी जा रही है कि ये शेयर रीरेट होना ही चाहिए। 28% जो है टोटल रेवेन्यू का कंट्रीब्यूट करता है, लगभग पंद्रह हज़ार चौदह हज़ार करोड़ के आसपास की एनुअल सेल है एफएमसीजी बिजनेस में, जिसमें बड़ी बड़ी ब्रांड्स की कंपनी ऑन करती है। यहाँ सबसे बड़ी प्रॉब्लम फ्रेंड्स मार्जिन को लेकर है। ITC का जो एफएमसीजी बिजनेस है वो 4 से 5% के मार्जिन पे ऑपरेट करता है और जो उसके पीयर्स एफएमसीजी में डाबर हो गया, एचयूएल हो गया और बड़ी कंपनी हो गई, उनका कंसिस्टेंट मार्जिन 24, 25, 26% तक है। तो यहाँ पर ITC काफ़ी बार जो है इन्होंने अपनी एनुअल रिपोर्ट्स में और एजीएम में बोला है कि मार्जिन्स को इम्प्रूव करेंगे, पर कोई विजिबल चेंजेस वहाँ देखने को नहीं मिले हैं, जिसका सबसे बड़ा रीज़न है कि इस, इस बिज़नेस को मार्केट एक हाई वैल्यूएशन नहीं दे रहा है, क्योंकि 4 5 6% पे आपको सिर्फ टर्नओवर पर ही अगर फ्रेंड्स मार्केट को टर्नओवर के बेस पर ही कंपनी को वैल्यूएट करना हो तो फिर रुचि सोया जैसी बड़ी बड़ी कंपनीज है जिनका जो टर्नओवर है वो बहुत बड़ा है, चालीस पचास हज़ार crore. Commodity based company Adani Wilmar है जो 4 5 6% के मार्जिन पे ऑपरेट करती है, जिसका टर्नओवर सत्तर हज़ार करोड़ के आसपास है, जिसका हाल ही में आईपीओ भी आने वाला था, कुछ कारण से सेबी ने जो है उस आईपीओ पे रोक लगा दी है। तो बेसिकली ये है एफएमसीजी कंपनी, पर इसका मार्जिन एक कॉमोडिटी बिजनेस जैसा है, जिसकी वजह से मार्केट उसको हाई वैल्यूएशन नहीं देती है। सिगरेट अनडाउटेडली बहुत बड़ा हाई मार्जिन बिजनेस है, पर वहाँ पर हाई वैल्यूएशन इसलिए नहीं मिलती क्योंकि उस बिजनेस में जो ग्रोथ है उस पर बड़ा क्वेश्चन मार्क है। सिगरेट एक ऐसा बिजनेस है जहां पर हायर टैक्सेस, कब गवर्नमेंट टैक्सेस बढ़ा दे इसका बहुत बड़ा थ्रेट है, और कब गवर्नमेंट बैन लगा दे, कई स्टेट्स में बैन लगा भी हुआ है, पार्शियली बैन है, कब इस पे बड़ा बैन लग जाए। ये, ये एक ऐसा सेक्टर है जिसको मार्केट कभी भी बहुत हाई वैल्यूएशंस नहीं देगा, क्योंकि यहाँ पर ग्रोथ को लेके हमेशा अनसर्टेनिटी और क्वेश्चन मार्क बना रहता है। तो सिगरेट बिजनेस जो है फुल्ली वैल्यूड है इस प्राइस में, और एफएमसीजी बिजनेस मार्जिन्स की वजह से हाई वैल्यूएशन मार्केट उसको नहीं दे रही है। यहाँ पर आप जब ब्रेकअप करोगे तो आपको समझ में आएगा कि क्या वो रीज़न है कि ये जो कॉन्ग्लोमेरेट है ये इतना अंडर वैल्यूड है। इसके अलावा जो उसके और बिजनेस हैं ITC के, होटल, पेपर, एग्री, वो कोई हाई ग्रोथ बिजनेस है ही नहीं। पेपर का बिजनेस, जेके पेपर जैसे स्टॉक पाँच छः के पी पे ट्रेड कर रहे हैं। पेपर स्टॉक को कोई मार्केट बहुत ज़्यादा वैल्यूएशन कभी देती नहीं है। एग्री होटल बिजनेस में भी सेम है, कोई बहुत प्रॉफिटेबल बिजनेस नहीं है। एग्री बिजनेस इनका बहुत अच्छा कर रहा है अनडाउटेडली। तो यहाँ पर एक ये बहुत बड़ा रीज़न है कि इस कॉन्ग्लोमेरेट को मार्केट ने बहुत हाई वैल्यूएशन नहीं दिए और कहीं ना कहीं अंडर परफॉर्मर रहा है। अब क्या वो जो है फैक्टर्स बन सकते हैं जो ITC में एक बड़ी रैली ड्राइव कर सकते हैं? फ्रेंड्स, बहुत टाइम से बात चल रही है कि बिजनेस को डीमर्ज करें। ऑब्वियसली ये सबसे बड़ा ट्रिगर होगा, क्योंकि यहाँ पर अगर ये बिजनेस डीमर्ज होकर सेपरेटली लिस्ट होता है तो ऑब्वियसली बहुत बड़ी वैल्यू अनलॉकिंग होनी है। सेम मार्जिन सेम टर्नओवर के साथ भी एक बहुत 40-50% की वैल्यू अनलॉकिंग तो हो ही जाएगी। और वहाँ अगर एफएमसीजी बिजनेस के जो मार्जिन्स हैं वो अगर इम्प्रूव होते हैं तो sky is the limit for the FMCG business to grow, क्योंकि पंद्रह सोलह हज़ार करोड़ का टर्नओवर है, इतनी बड़ी ब्रांड्स की ऑन करते हैं, वहाँ पर सेपरेटली कंपनी ये लिस्ट हो जाती है और मैनेजमेंट का फोकस एफएमसीजी बिजनेस पे लगातार बढ़ रहा है। तो अनडाउटेडली ये इंडिया की जो है सेकंड लार्जेस्ट एफएमसीजी है और आने वाले टाइम में एक बड़ा जो है सेल्स ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिलेगी। मार्जिन्स इंप्रूव होते हैं तो जितनी मार्केट कैपिटल ITC की आज की डेट में है, आने वाले टाइम में हो सकता है एफएमसीजी बिजनेस को ही उतनी मार्केट कैपिटल मिले, पर उसके लिए बहुत टाइम है और कंपनी किस तरह से मार्जिन के फ्रंट पे डिलीवर करती है वो देखने वाली बात होगी। और बिजनेस डीमर्जर को लेकर ITC के ने जो काफ़ी बार जो है हिंट दिया है, पिछली बार भी इन्होंने स्टेटमेंट दी थी कि SHAREHOLDERS की वैल्यू को बढ़ाने के लिए और बिजनेस में एफिशिएंसी लाने के लिए कुछ कदम कंपनी उठा सकती है, जिसको डीमर्जर से लेके देखा जा रहा था। वो आज हो कल हो छः महीना एक साल ले ले, उस पर मैं कोई कमेंट नहीं कर सकता, ना ही मुझे उसके बारे में कुछ मैं भविष्यवाणी कर सकता हूँ। तो यहाँ पर ये बिजनेस कल को डीमर्ज होना है ये तो पक्का है, उसमें कितना टाइम लगे वो देखने वाली बात होगी। तो ITC दो अगर इसको कंसोलिडेटेड फिगर देखते हैं तो मार्जिन और प्रॉफिटेबिलिटी के हिसाब से थ्रो अवे प्राइस पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। पर आप इसको अगर थोड़ा सेपरेट करके देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि एफएमसीजी जिसके ऊपर मार्केट बैट करना चाह रही है वहाँ मार्जिन्स का इशू है, और जब तक वो सेपरेटली लिस्टेड नहीं होता है और वहाँ पर जो है मार्जिन्स इंप्रूव नहीं होते, एक बड़ी वैल्यूएशन वहाँ नहीं मिलेगी। पर फिर भी बहुत डीप वैल्यू ITC के बिजनेस में है, इनके होटल बिजनेस में एक अच्छी वैल्यूएशन है, वही सेपरेट लिस्टेड होकर एक बड़ी वैल्यू अनलॉक कर सकता है। अच्छी प्रॉपर्टीज़ इनके पास है, एक अच्छा कॉन्ग्लोमेरेट है, ये एक सेफ बेट है मार्केट की, but it will test your patience like anything. और यहाँ पर जो है you need highest level of patience to hold the ITC। एक सडन मूवमेंट जब भी आएगी फ्रेंड्स तो वो बहुत तेज़ी से आएगी, स्टॉक अपना ऑल टाइम हाई भी तोड़ेगा और नए हाईज भी बनाएगा, पर उसके लिए आपको वेट करना होगा। तो सिंपली आपको फ्रेंड्स इस ब्रेकअप को समझाने का रीज़न यही था कि आप उस चीज़ को समझ के चलें कि किन फैक्टर से रैली ट्रिगर होगी और क्या वो कारण है। ये चीज़ आपको आगे भी हेल्प करेंगे जब भी आप किसी शेयर को खरीदोगे। सिर्फ वैल्यूएशन एक चीज़ नहीं होती है। वॉरेन बफेट साहब ने बहुत ही अच्छी बात बोली है कि ईपीएस पी ये सिर्फ एक टर्मिनोलॉजी है और अल्टीमेटली मार्केट ग्रोथ पर बैट करती है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपने सारे फैक्टर्स ITC को लेकर समझ गए होंगे। अल्टीमेटली अगर आपके पास ये शेयर है तो मेरे हिसाब से आपको होल्ड करना ही चाहिए, पर आप 2-3 साल का व्यू लेके चलें। जब भी इसमें रैली आएगी तो वो बहुत ज़बरदस्त आएगी, वो 2 4 5 10 परसेंट के लिए नहीं है, वो मिनिमम 100% के लिए होगा। फ्रेंड्स फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ईज My Investment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.